ऐ मेरे दोस्त लौट के आजा,
बॉलीवुड इंडस्ट्री के पहले सुपरस्टार और चार्मिंग हीरो
बिन तेरे जिंदगी अधूरी है।
राजेश खन्ना भारतीय सिनेमा के वो हीरा थे जिन्होंने अपनी शानदार एक्टिंग और यादगार डायलॉग से बड़े बड़े अभिनेताओं को छुट्टी कर दी थी और बन गए थे इंडस्ट्री के पहले सुपरस्टार।
हो कभी बेबसी ने मारा।
फिल्म इंडस्ट्री में राजेश खन्ना को काका कहा जाता था। जब वे सुपरस्टार थे तब एक कहावत बड़ी मशहूर थी, ऊपर आका और नीचे काका।
आते जाते खूबसूरत आवारा सड़कों पे कभी कभी
राजेश खन्ना फिल्म इंडस्ट्री के वो सुपरस्टार थे जिन्हें फिल्म मेकर अपनी फिल्मों में कास्ट करने के लिए लाइन में लगे रहते थे।
में से कुछ लोग भूल जाते हैं, कुछ याद रह जा।
राजेश खन्ना का किसी फिल्म में होना मतलब फिल्म का हिट होना तय माना जाता था।
तू मेरी जिंदगी में आया था,
उस दौर में राजेश खन्ना फिल्म के हिट होने की गारंटी हुआ करते थे।
प्यार अपनों से भी ज्यादा।
अपनी इसी क्वालिटी के चलते वो फिल्मों में काम करने के बदले मोटी फीस भी लिया करते थे,
लोग कहते हैं तू पराया था।
लेकिन एक फिल्म के लिए उन्होंने खुद ही अपनी फीस घटा दी थी।
कितने हसीन ख्वाब बन जाते हैं, उनमें से कुछ ख्वाब।
आज की इसी वीडियो में राजेश खन्ना की उसी फिल्म के बारे में आप जानेंगे जिसके लिए उन्होंने अपनी फीस घटा दी थी। तो कौन सी थी वो फिल्म, आइए जानते हैं इस वीडियो में। राजेश खन्ना जैसा स्टारडम दोबारा इंडस्ट्री के किसी स्टार को नहीं मिला है। इसके गवाह इंडस्ट्री के कई स्टार हैं। यूं तो राजेश खन्ना ने अपने करियर में कई हिट फिल्में दी हैं, लेकिन साल उन्नीस सौ उनहत्तर में आई शक्ति सामंत के डायरेक्शन में बनी ब्लॉकबस्टर फिल्म आराधना ने उन्हें स्टार बना दिया था। आराधना फिल्म से ही बॉलीवुड इंडस्ट्री को राजेश खन्ना के रूप में नया सुपरस्टार मिला। राजेश खन्ना की ये फिल्म हिंदी ही नहीं बल्कि दक्षिण भारत के दर्शकों को भी काफ़ी पसंद आई थी। अपनी इसी पॉपुलैरिटी के चलते राजेश खन्ना अपनी फिल्मों के लिए काफ़ी मोटी फीस लेते थे। लेकिन क्या आपको पता है कि एक फिल्म ऐसी भी थी जिसके लिए इस एक्टर ने अपनी फीस तक घटा दी थी और वो फिल्म सुपरहिट हुई थी? जी हाँ दोस्तों, वो फिल्म थी साल उन्नीस सौ इकहत्तर में आई आनंद। आनंद फिल्म में राजेश खन्ना का अनोखा अंदाज दर्शकों को खूब भा गया था। महज तीस लाख रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने आज से तिरपन साल पहले छप्पर फाड़ कमाई की थी। ऋषिकेश मुखर्जी से जब राजेश खन्ना ने इस फिल्म की कहानी सुनी तब उन्हें पता चला था कि इस फिल्म को करने के लिए कई एक्टर मना कर चुके हैं। तो उन्होंने ऋषिकेश मुखर्जी से कहा कि अब चाहे जो हो जाए वो ये फिल्म जरूर करेंगे। इसके बाद राजेश खन्ना ने पूरी कहानी सुनी और उन्हें फिल्म की कहानी बहुत पसंद आई। फिर इसके बाद ऋषिकेश मुखर्जी ने राजेश खन्ना के सामने तीन शर्तें रखी थीं।
पहली शर्त ये थी कि आपको टाइम पर आना होगा, दूसरी शर्त ये कि आपको डेट्स देनी होंगी ज़्यादा, और तीसरी शर्त ये थी कि आपको एक लाख रुपए फीस में ही काम करना होगा। दोस्तों, उस दौर में राजेश खन्ना फिल्म में काम करने के लिए सात लाख रुपए से लेकर पंद्रह लाख रुपए चार्ज करते थे, लेकिन जब ऋषिकेश मुखर्जी ने उन्हें एक लाख रुपए में काम करने के लिए कहा तो राजेश खन्ना मान गए थे। फीस कम करने की वजह यह थी कि राजेश खन्ना को फिल्म की कहानी बहुत पसंद आई थी। उस मूवी को राजेश खन्ना किसी भी तरह करना चाहते थे, इसी वजह से उन्होंने आनंद मूवी के लिए एक लाख रुपए फीस के तौर पर लिए थे। वहीं फिल्म के लागत और कलेक्शन की बात करें तो आनंद मूवी महज तीस लाख रुपए के बजट में बनी थी। बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने लगभग एक करोड़ रुपए से ज़्यादा कमाई कर डाली थी। उन्नीस सौ इकहत्तर में आई सुपरहिट फिल्म आनंद में राजेश खन्ना और अमिताभ बच्चन दोनों ही लीड रोल में थे। यूं तो इस फिल्म के सभी डायलॉग लोगों को काफ़ी पसंद आए थे, लेकिन फिल्म का एक डायलॉग काफ़ी मशहूर हुआ था। वो डायलॉग था, बाबू मोशाय ज़िंदगी बड़ी होनी चाहिए लंबी नहीं। ये डायलॉग लोगों को आज भी याद है। इस डायलॉग को अक्सर लोग अपने सोशल मीडिया स्टेटस पर लगाते हुए मिल जाएंगे। आज तिरपन साल बाद लोगों की जुबान पर राजेश खन्ना का ये डायलॉग आपको सुनने को मिल ही जाता है। आनंद फिल्म में राजेश खन्ना के फैंस उनकी एक्टिंग देखकर उनके कायल हो गए थे। बात करें फिल्म के डायरेक्शन की तो आनंद मूवी के डायरेक्शन की कमान ऋषिकेश मुखर्जी ने संभाली थी। उन्होंने फिल्म की कहानी को इस तरीके से दर्शकों तक पहुंचाया कि थिएटर में बैठे बैठे लोग इमोशनल हो गए और थिएटर में ही रो पड़े थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि इस फिल्म की कहानी ज़िंदगी और मौत के बीच की है, जिसने दर्शकों के दिलों पर ऐसी छाप छोड़ी कि लोगों की आंखों से आंसू निकल गए थे। वहीं दोस्तों, आनंद मूवी को लेकर एक बात और भी है, वो ये है कि साल उन्नीस सौ इकहत्तर की सुपरहिट फिल्म आनंद को बनाने के लिए जब डायरेक्टर ऋषिकेश मुखर्जी हीरो की कास्ट करने के लिए एक्टर के बारे में सोच रहे थे, तब उन्होंने ये कहानी धर्मेंद्र को सुनाई थी। फिल्म की कहानी जब धर्मेंद्र ने सुनी तो वो सुनकर बड़े खुश हो गए थे और इस फिल्म में उन्होंने काम करने के लिए हामी भर दी थी। लेकिन बाद में किन्हीं वजहों के चलते वो फिल्म से बाहर हो गए और फिल्म में राजेश खन्ना नजर आए। इस तरीके से राजेश खन्ना आनंद मूवी के लिए पहली पसंद नहीं थे। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने जाना राजेश खन्ना के बारे में कि किस तरीके से उन्होंने आनंद फिल्म में काम करने के लिए सिर्फ एक लाख रुपए फीस ली थी। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई कहानी और एक नई शख्सियत के साथ। देखते रहिए Cinema World.